हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल गुजराते की चन में आज हम बनाएंगे सक्कर पारा की रेसिपी क्योंकि दिवाली अभी नस्तिकी है तो अभी हम दिवाली स्पेशल रेसिपी बनाएंगे अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो ये रेसिपी को 1000 लाइक तक पोचा दीजेगा ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही नई नई रेसिपी लाती रहूंगी और मेरी चैनल पर गुजराती और हिंदी दोनों रेसिपी लेंग्वेज में अवेलेबल है तो आप सब्सक्राइब करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं तो सक्कर बड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हमें उसका पानी बनाना है तो मैंने एक बरतन में एक बाउल सुगर याने की चीनी लिया है एक बाउल से नाप से मैंने लिया है एक बाउल पानी और वही बाउल से नाप से मैंने लिया है थ्री फोर्ट गी पूरा नहीं भरा मैंने थोड़ा सा बाकी रखा है तो उतना गी एड़ करेंगे मैंने प्योर गी लिया है आप चाहे तो वनस पती गी यूज कर सकते है और अभी गैस का फ्लेंड अन करके उसको अच्छे से बॉयल करना है ताकि अच्छे से सब कुछ मिक्स हो जाए चीनी घी और पानी तीनो त यह एक ठंडा हो गया है तो एकतव मैंने लिया है मैंदा मैंने पैंडाओ लिय लिया है तो सब मैंने प्रसंद है पाले अब हम दाले हम चुटा के परी लेना है ज्यादा Gastoba डाल दीजिए अभी हम डालेंगे में द tooko पाणी के अंदर ठोड़ा याट करके मिक्स करते जाएंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे तो इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा अचा को गुनते जाएंगे अच्छे से हमें बहुत हाट अधा नहीं मना है थोड़ा सा soft रखना है लेकिन बहुत soft भी नहीं तो आप देखेंगे कि हमारा जो आटा है मैंने थोड़ा बाकी का है वो भी डाला है अभी अभी थोड़ा पानी है तो अभी लगेगा तो हम और भी डाल देंगे तो इसी तरीके से आटे को गुनते जाए और थोड़ा थोड़ा मेक्स करते जाए तो अभी थोड़ा गिला है तो थोड़ा बाकी का बचा जो आटा है वो मैंने अड़ कर दिया है अभी हमें आटे की जरूरत नहीं पड़ेगी तो टोटल मैंने डाइसोग्रम मेंदा यूज किया है आप देखेंगी कि अच्छे से आटा गुन गया है अगर आपको थोड़ा आटा गिला लग रहा है तो आप थोड़ा मेंदा एड़ करके अच्छे से आटे को गुन लीजे लेकिन बहुत हाट भी ना रखे और बहुत ही सॉफ्ट भी नहीं पर आटे के जैसे का हमें सॉफ्ट डोग बनाना है तो आप देखेंगी अच्छे से आटा मसल मसल के मैंने गुन लिया है इसी तरीके से आटा हमें होना चाहिए तो अभी आटा लगके तयार हो गया है डाइस्योग्रम मेंदा मेंने यूज किया है अगर आपका मेंदा कितना है उसके इसाप से आप कम ज़दा कर सकते हैं अभी हम उसको ढखके एक से डेड़ गंटे के लिए रेस्ट देंगे ताकि अच्छे से रेस्ट होके हमारे सकर पाड़े अच्छे से बने आटा अच्छे से रेस्ट हो गया है आप देखेंगे तो एक बार अच्छे से उसको मसल लेंगे ताकि यह हाड हो गया हो तो चार उसको मेडियम साइज के बना के तयार कर लिया है अच्छे से उसको कर लेंगे ताकि हमें बेलने में आसानी रहे तो चार पेड़े बना के तयार हो गया है तो अभी हम उसको बेल लेंगे हमें उसको बहुत ही पतला नहीं और बहुत ही मूटा नहीं वैसे बनाना है दूस लिए अच्छे से उसको प्रेस करके उसको रोटी के जैसा बना लिजे लेकिन ध्यान रखे कि बहुत ही पतला ना किजेगा तो अच्छे से उसको बेलते जाए अच्छे से प्रेसर दे के गोल या फिर कोई भी एंगल बनाना हो तो बना सकते हमें उसको सकर पारा ही बनाना है अगर आपको ये रोटी गोल नहीं बन रही है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप देखेंगे कि मैंने अच्छे से उसको प्रेसर देखें अच्छे से उसको बेल दिया है इतनी हम रखेंगे और बड़ी नहीं करेंगे और आप जितनी बड़ी बेलेंगे उतनी वह छोटी होती जाती है तो आप देखेंगे कि मेरे इतने ठीक रखी है तो अब हम उसको CUT कर लेंगे शक्तकर्परा की साइज में आप चाहे तो square में भी cut सмос in रिखेंगल में मैं कीया है आप size की कोई भी च्छूटी बड़ी साइज रख सकते है मैं थूठी बड़ी size कोई भी साइज को रख सकते हैं तो इसी तरीके से हमें सकर पाड़े को कट कर लेना है ट्राइंगल में मैंने कट किया है तो मेरे सारे सकर पाड़े कट हो गए है तो अभी हम उसको एक प्लेट में निकालेंगे अगर चिपका है तो उसको तोड़के निकाल लीजेगा तो इसी तरीके से सारे रोटियों को अच्छे से बिल के सकर पाड़े को कट करके तयार कर लेना है और हमें ऐसे प्लेट में रख लेना है आप देखेंगे कि मेरा दूसरे सारे सकर पाड़े बन के तयार हो गई है साथ में हमें तेल को भी घरम करने रख देना है लेकिन अभी ध्यान य एड़ करेंगे तिल अच्छे से घरम हो गया है और गैस को मेडियम ही रखा है और थोड़े-थोड़े सकर पाड़े डालते जाएंगे तो इसी तरीके से आप थोड़े-थोड़े डालिए बहुत ज्यादा कड़ाय में नाब भर दीजेगा थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा-थ ताकि अच्छे से सकर पाड़े फूल के उपर आए तो मैंने थोड़े सकर पाड़े डाल के तयार कर लिया है थोड़ी अभी हमें उसको बीच में छूना नहीं है जब तक कि सकर पाड़े उपर से फ्राई होके उपर ना जाए थोड़ी सेकन में आप देखेंगे कि सकर अच्छे से फुल फुल के उपर आके फ्राइ होने लगे हैं बीच बीच में अच्छे से हिलाते रहेंगे तो थोड़ी तेर में आप देखेंगे कि हमारे सक्करपार अच्छे से फ्राइ होने लगे हैं थोड़ा सा हलका सा लाल कलर आ जाए तब तक हमें फ्राइ करना है तो आ आप देख सकते इसी तरीके हो जाएगा अभी आपको लगएगा कि सॉफ्ट है लेकिन ठंडा होने के बाद यह और अच्छे से क्रिस्पी बनेगा तो अच्छे से उसको निकाल लेना है और सेम प्रोसेसर में सारे सकर पाड़े को तल के तयार कर लोंगी तो थोड़ी देर में अच्छे से फ्राइब हो गये हैं अच्छे से फूल के तयार हो गये ठंडे होने के बाद यह और अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे तो ठंडे होने के बाद उसको एक हैटाइट डब्बे में भर दीजे और उसको 15-20 दिन खा सकते हैं तो दीवाली में यह रेसिपी को कर आद डपते के लिये बाद